नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूँ आपके साथ आरजे अंजू। रेडियो कहानी में आज की कहानी का शीर्षक है चमत्कार। एक कंपनी की हर दीपावली की पूर्व संध्या पर एक पार्टी और लॉटरी आयोजित करने की परंपरा थी। लॉटरी ड्रॉ के नियम इस प्रकार थे। प्रत्येक कर्मचारी एक फंड के रूप में सौ रुपए का भुगतान करता है। कंपनी में तीन सौ लोग कार्य करते थे, यानी कुल तीस हजार रुपए जुटाए जा सकते हैं। विजेता सारा पैसा ले जाता है। लॉटरी ड्रॉ के दिन कार्यालय चहल पहल से भर गया। सभी ने कागज की पर्चियों पर नाम लिखकर लॉटरी बॉक्स में डाल दिया। हालाँकि एक युवक लिखने से झिझक रहा था। उसने सोचा कि कंपनी की सफाई वाली महिला के कमजोर और बीमार बेटे का नए साल की सुबह के तुरंत बाद ऑपरेशन होने वाला था, लेकिन इसके पास ऑपरेशन के लिए आवश्यक पैसे नहीं थे, जिससे वह काफी परेशान थी। भले ही वह जानता था कि जीतने की संभावना कम है, केवल शून्य दशमलव तीन तीन प्रतिशत संभावना है। उसने नोट पर सफाई वाली महिला का नाम लिख दिया। उत्साहपूर्ण क्षण आया। बॉस ने लॉटरी बॉक्स को हिलाते हुए उसमें से एक पर्ची निकाली। वह आदमी भी अपने दिल में प्रार्थना करता रहा, इस उम्मीद से कि सफाई वाली महिला पुरस्कार जीत सकती है। तब बॉस ने ध्यान से विजेता के नाम की घोषणा की और लो, चमत्कार हुआ। विजेता सफाई वाली महिला निकली। कार्यालय में खुशी की लहर दौड़ गई और वह महिला पुरस्कार लेने के लिए तेजी से मंच पर पहुँची। वह फूट फूट कर रोने लगी और कहा, मैं बहुत भाग्यशाली हूँ और धन्य हूँ। इस पैसे से मेरे बेटे को अब एक नया जीवन मिलेगा, ये मेरी आशा है। इस चमत्कार के बारे में सोचते हुए वह आदमी लॉटरी बॉक्स की ओर बढ़ा। उसने कागज का एक टुकड़ा निकाला और यूँ ही उसे खोला। उस पर भी सफाई वाली महिला का नाम लिखा था। वह आदमी बहुत हैरान हो गया। उसने एक के बाद एक कागज के कई टुकड़े निकाले। हालाँकि उन पर लिखावट अलग-अलग थी, नाम सभी एक ही थे। वे सभी सफाई वाली महिला के नाम थे। आदमी की आँखों में आँसू भर आए और वह स्पष्ट रूप से ये समझ गया कि ये क्या चमत्कार है। लेकिन चमत्कार आसानी से नहीं गिरते। चमत्कारी मोती जो है आसानी से नहीं गिरते। लोगों को इसे खुद गिराना पड़ता है, यानी कि खुद बनाना पड़ता है, क्योंकि चमत्कार करने और होने का माध्यम हम ही होते हैं। यदि हम किसी के जीवन में खुशियाँ लाना चाहते हैं या चमत्कार, चाहे उसे आप चमत्कार कह लीजिए, चमत्कार करना चाहते हैं, तो उसके लिए हमें अपनी सकारात्मकता के साथ पहल तो स्वयं ही करनी होगी, है कि नहीं? तो इसी के साथ मैं लूँगी अनुमति। रेडियो कहानी में फिर से एक नई कहानी लेकर आपके सामने उपस्थित हो जाऊँगी। तब तक के लिए नमस्कार।